हेलो बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं टेंथ क्लास का मैथमेटिक्स का पेपर जो कि 2023 में आया था। ये मैथमेटिक्स स्टैंडर्ड का पेपर है। इसमें हम एमसीक्यू करेंगे विद एक्सप्लेनेशन। यहां देखो हमें k की वैल्यू फाइंड करनी है। K की वैल्यू फाइंड करनी है किसके लिए? Four x square plus k x plus nine is equal to zero. इसके वास्तविक मूल और बराबर मूल हो। तो यहां पे वास्तविक और बराबर मूल कब होते थे? जब discriminant is equal to zero होता था। अब डिस्क्रिमिनेंट क्या होता था? विविक्तिकर जिसे हम कहते थे, ये होता था b square minus four a c. अब b square minus four a c हम कैसे ज्ञात करते हैं? बी स्क्वायर देखो यहां पे है a x square plus b x plus c is equal to zero. यहां पे देखो बी की वैल्यू क्या है, ये इक्वल टू जीरो होना चाहिए। अब बी की वैल्यू क्या है? बी की वैल्यू है k, तो k का square is equal, sorry k का square, k square minus four a की वैल्यू क्या है? ए की वैल्यू है यहां पे चार, ये चार ये रहा, और इसको फोर से मल्टीप्लाई कर दिया। और सी की वैल्यू क्या है? सी यहां पे नाइन है, तो nine, this is equal to zero. इसको हम आगे करेंगे तो हमें मिलेगा k square is equal to four into four into nine. मैंने इसको मल्टीप्लाई नहीं किया, उसका कारण है देखो यहां पे हमें स्क्वायर मिला है, k की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, लेकिन हमने स्क्वायर दिखा, यहां पे लिखा है, तो इसको स्क्वायर को हटाओ, इसको स्क्वायर को हटाएंगे जब तो हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेगा यहां स्क्वायर रूट। जब हम दोनों तरफ स्क्वायर रूट कर देंगे तो क्या होगा, के स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा। तो यहां पे के की वैल्यू क्या आई? अब देखो यहां पे पेयर बन गए, ये चार, और यहां पे तीन का स्क्वायर रूट, नाइन का स्क्वायर रूट क्या होता है? तीन। तो यहां पे k की वैल्यू देखो बारह तो मिल रही है, लेकिन एक और कारण है कि मैं यहां पे अगर माइनस वैल्यू ले लेता हूं तब भी तो प्लस में वैल्यू आएगी। तो यहां पे हम दो वैल्यू बताएंगे, प्लस माइनस ट्वेल्व, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहां पे सेकंड क्वेश्चन में बता रखा है कि बिंदु चार सात की एक्स अक्ष से दूरी क्या होती है। तो सिंपल सी बात है, मैं ये बता रहा हूं कि अगर वो पूछे कि एक्स अक्ष से दूरी क्या होगी तो y की वैल्यू बता दो, और अगर वो पूछेगा y अक्ष से दूरी तो तुम क्या बताओगे, y अक्ष से दूरी क्या बताओगे, x की वैल्यू। तो यहां पे x अक्ष से बताया है तो इसका मतलब इसकी वैल्यू हो जाएगी सात। ठीक है, ये क्यों होती है इसके लिए हम आप इसका पूरा एक्सप्लेनेशन देखना नेक्स्ट वीडियो में।
ओके, तीसरा क्वेश्चन है हमारे पास, दो बच्चों के परिवार में कम से कम एक लड़की के होने की प्रायिकता क्या होगी? तो प्रायिकता कैसे हम फाइंड करें? पहले हम देखें कि टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस क्या हो सकती हैं, कि जो पॉसिबिलिटी पॉसिबल ऑब्जर्वेशंस वो हो सकती हैं, पहला पहली लड़की दूसरी लड़की, <coughs> दूसरे केस में पहला लड़का हो दूसरा भी लड़का हो, तीसरे केस में पहली लड़की हो और दूसरा लड़का हो, तीसरे केस चौथे केस में पहला लड़का हो और दूसरी लड़की हो। तो यहां उसने कहा है कि कम से कम, ज्यादा से ज्यादा कुछ भी हो सकता है, कम से कम एक लड़की होनी चाहिए। कम से कम एक लड़की कहां कहां है? पहला केस ये, दूसरा केस ये और तीसरा केस ये। यहां पे दो है तो कुछ नहीं, वो हमारी बोनस है, एक लड़की और हो गई वो बोनस है, लेकिन कम से कम एक लड़की होनी चाहिए। तो कम से कम एक लड़की इसमें, इसमें और इसमें, तीन केसेस में बन रही है। तो जो हमारी प्रोबेबिलिटी क्या होती है? प्रोबेबिलिटी होती है टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितने? चार है, और फेवरेबल ऑब्जर्वेशंस कितने हैं? तीन। तो ये थ्री बाय फोर जो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स और टोटल फेवरेबल आउटकम्स हम प्रोबेबिलिटी में पढ़ते थे। प्रोबेबिलिटी क्या होती है? टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स को हम नीचे रखते थे और फेवरेबल आउटकम्स हम ऊपर रखते थे। ठीक है, ये सब मैंने क्लास में करा रखा है। फोर्थ क्वेश्चन, इसमें किस स्थिति में समीकरण ये और समीकरण ये समांतर रेखाओं का निरूपण करते हैं? देखो मैंने इसको एक टेक्निक से तुम्हें बताया था, वो टेक्निक क्या थी? क्या थी वो टेक्निक? देखो यहां पे मैंने तुम्हें आईसीपी के बारे में बताया था। अब आईसीपी क्या होता है? A one upon A two is equal to B one upon B two. दूसरा case A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. तीसरा case A one upon A two B is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. अभी यहां पे मैंने नॉट इक्वल का साइन नहीं लगाया। देखो यहां पे पहले देखो तीन शुरुआत का इक्वल साइन उसको नॉट इक्वल बना दो और लास्ट का जो तीसरे नंबर पे इसको नॉट इक्वल बना दो। अब यहां पे ये क्या है? ये है हमारा आई, ये है हमारा सी और ये हमारा पी, आईसीपी। अब आईसीपी क्या है? आई का मतलब है इंटरसेक्टिंग लाइंस। इस केस में हमें जो लाइंस मिलेंगी इंटरसेक्टिंग लाइन मिलेंगी और इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन पे जो कॉमन पॉइंट मिलेगा वो हमारा पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस का सॉल्यूशन होगा, जो कॉमन पॉइंट होगा। दूसरे केस में ये होगा, इस केस में क्या होगा कि दोनों लाइंस एक दूसरे पर कोइंसिडेंट होंगी। कोइंसिडेंट, एक लाइन और ये दूसरी लाइन, एक लाइन ये और दूसरी लाइन भी और दूसरी लाइन हम बताएं वो भी इसी पर ही आ जाएगी। तो यहां पे number of, number of common points क्या हो जाएंगे, जो ये रेड वाली लाइन पर भी है और ये पर्पल लाइन पर भी है, तो नंबर ऑफ कॉमन पॉइंट्स इसमें इनफाइनाइट होंगे। तो इस केस में क्या होगा, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस। और तीसरे केस में, तीसरे केस में क्या होगा, तो ये कोइंसिडेंट होगा, और तीसरे केस में ये दोनों लाइंस पैरेलल होंगी। कब, जब A one upon A two, B one upon B two is not equal to C one upon C two होगा। तो ये, अ, हर क्वेश्चन में देखो, यहां पे एमसीक्यू में इस तरह का क्वेश्चन जरूर जरूर और जरूर ही आएगा, तो हम उसी को कर रहे हैं। तो हमें देखो, अ, क्वेश्चन के साथ साथ यह भी देखना है कि उसमें क्या अप्लाई हो रहा है। ओके, हमारा मोटिव ये नहीं है कि हमें Question paper सॉल्व करना है, हम ये देखें इस तरह के क्वेश्चंस जो होते हैं उसका बेसिक क्या है, हम ये समझना चाह रहे हैं कि इन फ्यूचर ये क्वेश्चन तो ऐसा एज इट इज आएगा नहीं, इसके बेस पे इसी जो ये जो हमारा जो, अ, टॉपिक है इसके बेस पे जो भी क्वेश्चन आएगा वो तुम सॉल्व कर पाओगे। तो जब भी तुम्हें कहे ये समांतर रेखाएं हैं, समांतर रेखाएं हैं, तो इसके, इसका मतलब कौन सा, अ, अप्लाई हो रहा है, ये वाला पॉइंट अप्लाई हो रहा है P, मतलब A one upon A two is not equal to is equal to B one upon B two, A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two. तो इस केस में हम बता देते हैं, तो इसको मैं रब कर देता हूं। तो इस केस में अब देखो A one upon A two, तो ये ए वन क्या है, A upon A two three is equal to B one upon B two, two upon B. तो A B is equal to A B इधर मल्टीप्लाई हो गया और थ्री इधर मल्टीप्लाई हो गया, सिक्स आ गया। तो A B is equal to six. तो ये क्वेश्चन सॉल्व। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, इस बहुपद में शून्यक बताना है। तो शून्यक बताना मतलब zero of the polynomial find करना है। Zero of the polynomial find करने का तरीका क्या है, हम सी देखो ये क्या है, A x square plus B x plus C. तो यहां पे सी की मल्टीप्लाई ए में करो, यहां पे माइनस फोर की मल्टीप्लाई थ्री में करा तो कितना आया, माइनस ट्वेल्व। अब माइनस ट्वेल्व के ऐसे फैक्टर करो जिनका सम तो इलेवन हो और उनका मल्टीप्लीकेशन माइनस इलेवन हो। तो यहां पे हम ये देख सकते हैं x square plus twelve x minus x minus four, तो ये वैल्यू हमारे पास बनेगी। अब शून्य के लिए क्या होता है, देखो यहाँ पे पी एक्स है हमारे पास पॉलिनोमियल दिस, तो for zero of the polynomial शून्य हेतु, यहाँ पे मैं हिंदी में बता रहा हूं तो हिंदी में ही करेंगे, शून्यक हेतु हमें क्या पता चलेगा, for the zero of the polynomial P x must be equal to zero. तो यहां पे three x square plus twelve x minus x minus four is equal to zero हो जाएगा। तो यहां थ्री एक्स कॉमन आया, x plus x plus four minus one x plus four, तो ये this is equal to zero. यहां पे ये दोनों वैल्यू सेम आ रही हैं, इसका मतलब हमारा क्वेश्चन सही हो रहा है। तो यहां आ गया, अ, थ्री एक्स माइनस वन इधर आ जाएगा और ये एक्स प्लस फोर कॉमन आ गया, this is equal to zero. तो थ्री, तो यहां पे सिंपल मैं इसको कर दूं कि <clears throat> इक्वल टू जीरो, देखो यहां पे <clears throat> इन दोनों का मल्टीपल जीरो होना चाहिए, तो यहां या तो ये जीरो हो या ये जीरो हो, हम दोनों को जीरो बता देते हैं। तो x इस केस में आ जाएगा वन बाय थ्री और इस केस में आ जाएगा, इससे हमें मिलेगा x is equal to minus four. तो ये, अ, वन बाय थ्री और माइनस फोर कहाँ है, ये रहा। तो ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हुआ। तो देखो एमसीक्यू के क्वेश्चन बच्चे क्या करते हैं कि ए बी सी डी इसमें से तुक्का मार देते हैं। हाँ ये जो है इसमें देख मेरे को तो बी लग रहा है, फिर अपने साथी से पूछेंगे हाँ यार तेरे को क्या लग रहा है, वो कहेगा मेरे को तो यार ए लग रहा है, और वो लगा देगा डी को। ऐसे ही होता है, तुक्का मारते हैं। तो तुक्का नहीं मारना, तुम्हें आता है, तुमने जो कर रखा है उसको थोड़ा सा अप्लाई करो। इसका मतलब ये नहीं है कि तुम्हें क्वेश्चन के आंसर्स यहां पे एमसीक्यू में दे रखे हैं, मल्टीपल चॉइस दे रखी है तो तुम तुक्का मारो उसमें। तुम उसको सोल्व करके देखो, रफ काम में करके देखो और उसको फिर, अ, जो भी मार्क करना है वो करो। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन इसको रब कर देते हैं। अब देखो ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यहां पे देखो हमें दे रखा है cot square theta minus one upon sine square theta, ये किसके बराबर है। तो मैं इसको हमें हमने जो प्रॉपर्टीज पढ़ रखी हैं, कौन सी, sine square theta plus cos square theta is equal to one, sec square theta minus tan square theta is equal to one, cot cosec square theta minus cot square theta is equal to one. अब ये कई बच्चों को याद नहीं होता, मैं अभी अप्लाई करके बताऊंगा कि कैसे तुम्हें याद करना है। ओके, अभी पहले ये क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो यहां पे हम ये देखें कि कॉट स्क्वायर थीटा और साइन स्क्वायर थीटा का हमारे पास कोई फॉर्मूला नहीं है कि हम उसमें आइडेंटिटी अप्लाई कर सकें, तो मैं इसको चेंज कर देता हूं कॉसेक स्क्वायर थीटा में, तो माइनस कॉसेक स्क्वायर थीटा। अब कुछ बच्चे अप्लाई करेंगे किसको, कि cot square theta minus cosec square theta. तो यार ये तो सर जी ने वन बताया था, माइनस हो रहा है, लेकिन यहां पे माइनस कौन सा होना है वो तुम्हें पता नहीं चल रहा कि माइनस हमें हमेशा जो कॉसेक स्क्वायर थीटा है वो पहले होना चाहिए। तो मैंने क्या करा, माइनस कॉसेक स्क्वायर थीटा आगे रखा, प्लस कॉट स्क्वायर थीटा पीछे रखा। अभी बताएंगे ये तीनों आइडेंटिटीज मैं यहीं पे बताऊंगा आपको। तो ये आ जाएगा, यहां पे माइनस कॉमन ले लो, माइनस कॉमन लिया और ये आया हमारे पास कॉसेक स्क्वायर थीटा, ये प्लस में हो जाएगा और ब्रैक, ब्रैकेट लगा रखा है, ब्रैकेट के बाहर माइनस है, तो ये वाला साइन, ये साइन हमारा माइनस हो जाएगा, तो ये कॉट स्क्वायर थीटा। अब ये आएगा, ये पूरी वैल्यू होती है वन के, तो ये हमारा आंसर आएगा। ओके, तो ये याद कैसे करना है, देखो तीनों जो वैल्यूज हैं, जो तीनों आइडेंटिटीज हैं, वो मैं याद करना, कराना बता रहा हूं कि कैसे करना है। <clears throat> देखो हमें ये तो पता है कि यहां पे कर लेते हैं, हमें ये तो पता है कि sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। तुमने शुरुआत में ये तो याद हो ही जाता है एग्जैक्ट, तीन बाकी के दोनों भी याद हो जाएंगे, लेकिन हम इन दोनों को याद करें तो दूसरा क्या है, दूसरे केस में माइनस आना है, जो दूसरी जो आइडेंटिटी, जो बाकी की दो आइडेंटिटी है उसमें बीच में माइनस आएगा, यहां पे प्लस आएगा। अब यहां पे क्या आना है, यहां पे आना है टी। टी किसमें आता है, टी आता है टेन स्क्वायर थीटा और यहां पे कॉट स्क्वायर थीटा। ओके, अब ये इस टी के साथ क्या आना है, आगे क्या आएगा, पहले मैं इसको बताता हूं। Cot square theta, cot, cot का टी लास्ट बाद में आना है और कॉट का सी, सी आगे लगाओ और ये आ गया कॉसेक स्क्वायर थीटा, और यहां पे साइन का एस, यहां पे बाकी बचा सेक स्क्वायर थीटा। तो इस तरह से this is equal to one, this is equal to one, ये दोनों इस तरह से याद कर सकते हो तुम, ठीक है। बाकी एक्सप्लेनेशन मैंने दूसरी वीडियोस में भी कर रखा है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं हम, सेवंथ क्वेश्चन। देखो इसमें निर्देशांक, देखो बिंदु ए निर्दे, के निर्देशांक बताने हैं। ए बी उस वृत्त का व्यास है जिसका केंद्र, इसका जो केंद्र है वो है तीन माइनस दो, और ये इसका व्यास है, मतलब डायमीटर है, और इसका जो बी है ये ए बी इसका डायमीटर है, जो बी है वो है सेवन फोर और ए क्या है? ए की वैल्यू फाइंड करनी है। ए के निर्देशांक हमें बताने हैं। तो इसमें सिंपल है कि मिड पॉइंट फॉर्मूला लगना है, जो कि डिस्टेंस फॉर्मूला हमने जो सेक्शन फॉर्मूला बनाया था कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में तो वो अप्लाई होना है। तो इसमें ये वन रेशो वन में डिवाइड कर रहा है, ये सेंटर जो है, ये देखो, ये भी, ये रेडियस है और ये भी रेडियस है। तो ये वन रेशो वन में डिवाइड करेगा तो इसका मतलब क्या है कि ये है तुम्हारा एक्स वन वाई वन ये है तुम्हारा एक्स टू वाई टू और ये क्या है? ये है एक्स वाई तो हमारे पास x क्या आता था? X आता था x one plus x two dividing by two. तो x क्या है? X है हमारे पास three is equal to x one x one हमें नहीं दिया, plus x two x two दे रखा है हमें कितना? सेवन डिवाइडिंग बाय टू। तो ये टू इधर चला जाएगा, तीन दूनी छह हो गया, is equal to x one plus seven seven इधर जाएगा, six minus seven is equal to x one तो ये आ जाएगा माइनस वन। माइनस वन इसमें कहां आ रहा है? देखो माइनस वन इसमें भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है, तो इन दोनों में से एक होगा। उसके लिए हम y निकालेंगे, y की वैल्यू निकालो, y की वैल्यू तुम खुद निकालो बेटा, okay. Y is equal to y one plus y two dividing by two, क्या आता है मुझे बताना, ओके। नेक्स्ट देखो, जब इसको निकालोगे, इसी तरह से निकालोगे तो ये आएगा तुम्हारा माइनस वन और माइनस एट आंसर आएगा इसमें दूसरा, ठीक है, ए ए आंसर, ओके। इसको रब कर देते हैं। ये आठवां क्वेश्चन है, देखो x two x plus nine, four x plus three एक एपी के तीन क्रमागत पद पद हैं और तो x का मान ज्ञात करो। क्वेश्चन में तीनों, ये तीनों पद एपी के क्रमागत पद हैं, मतलब मैं अगर d की वैल्यू फाइंड करूं तो अगले में से पिछला माइनस कर दो, अगला क्या है, यहां पे मैं इसको a1 कह दूं, इसको a2 कह दूं और a3 कह दूं, तो a1 अगले में से पिछला माइनस करो, मतलब a2 minus a1 find करो, तो ये क्या आएगा, ये आएगा d is equal to two x plus nine में से माइनस करोगे x, ओके, तो ये d आ जाएगा तुम्हारे पास x प्लस नाइन आएगा। फिर also d is equal to क्या आएगा, ये आएगा a three minus a two, अगले में से पिछला माइनस करो, यही होता है सर्वांतर निकालते हैं हम, जो कॉमन डिफरेंस निकालते हैं, तो ए थ्री, ए थ्री क्या है, four x plus three minus a two क्या है, ए टू है टू एक्स प्लस नाइन, तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये हमें मिलेगा माइनस कर रहे हैं ना, ये ब्रैकेट में रखेंगे, तो four x plus three minus two x minus nine, तो यहां पे ये दोनों सॉल्व करें तो ये आया टू एक्स, इन दोनों को सॉल्व करा तो ये आएगा माइनस नाइन में से माइनस नाइन और प्लस थ्री, ये हो जाएंगे माइनस सिक्स। तो अब ये डी और ये डी दोनों सेम होने चाहिए, तो इसका मतलब हम इन दोनों को इक्वल रख दें। तो यहां पे मैं टू एक्स प्लस सिक्स को इक्वल रख देता हूं एक्स प्लस नाइन से, ये प्लस नहीं है, ये six, two x minus six है। तो यहां पे ये वैल्यू इसको हम इधर लेकर आए तो टू एक्स प्लस ये माइनस इज इक्वल टू, और ये सिक्स चला जाएगा इधर नाइन प्लस सिक्स, तो ये आया एक्स इज इक्वल टू आया नौ और छह कितने हो गए, नौ और छह पंद्रह, तो एक्स की वैल्यू कितनी आई पंद्रह, बस पंद्रह आ गई, ये डी आंसर है। ओके, तो सिस्टमेटिकली करोगे तो आंसर सारे हल होंगे, और 20 नंबर बहुत मायने रखते हैं। जो बच्चे सोच रहे हैं कि मैथ्स में वीक हैं उनके लिए ये 20 नंबर बहुत मायने रखते हैं। 20 में से अगर मान लो तुम्हारे 18 भी आ जाते हैं तो, और 15 नंबर फॉर एग्जांपल तुम्हारे प्रैक्टिकल में आते हैं तो 33 आराम से होते हैं और पासिंग मार्क्स के लिए बहुत है ये। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ पासिंग मार्क्स ही लेकर आओ, मैं चाहता हूं कि बच्चे डिस्टिंक्शंस लाएं। ओके, तो मेहनत करोगे तो जरूर हो जाएगा। तो नेक्स्ट कर रहे हैं हम, कर रहे हैं। अब देखो इसमें एक मीनार की ऊंचाई, एक मीनार की ऊंचाई 20 मीटर है। जब सूर्य का उन्नयन, उन्नयन कोण उनतांश, उनतांश उन्नयन कोण जो होगा वो 60 डिग्री है, तो भूमि पर बनी मीनार की छाया की लंबाई क्या होगी। देखो भूमि की छाया हम बनाना चाह रहे हैं, तो यहां पे मैं देखूं कि ये हमारे पास मीनार की ऊंचाई है और ये बन रहा है हमारे पास 60, ये एंगल बन रहा है हमारे पास 60 डिग्री। ये हमारे पास मीनार है, ये है हमारे पास 20 मीटर की, और उन्नयन कोण, उन्नयन कोण बन रहा है 60 डिग्री। सूरज यहां कहीं है, ये सूरज है, इसकी रोशनी पड़ रही है, तो छाया, छाया जो बन रही है वो ये बन रही है छाया। तो इसकी लंबाई ज्ञात करनी है, तो हम कैसे ज्ञात करें? यहां पे हम सिंपल है, ट्रिग्नोमेट्री लगाएंगे। ट्रिग्नोमेट्री में मैंने क्या बता रखा है, L A L upon के के ए, ये हिंदी मीडियम के लिए, और P B P upon H H B. ये है हमारा एल ए एल, मतलब लाल कुत्ता काटने आया, <laughs> लाल कुत्ता काटने आया। तो ये याद करने का तरीका है। और ये पी बी पी पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, एच एच बी हर हर बोले। तो यहां हमारे पास हमें क्या ज्ञात करना है, हमें ये बेस, ये वाली फाइंड, ये साइड हमें फाइंड करनी है, तो हम इसका नेमिंग देते हैं ए बी सी। तो जो ज्ञात करना है उसे ऊपर रखो, हमेशा नीचे भी रख सकते हैं, उसमें ट्रिग्नोमेट्री लग रही, जो रेशो बनेगी वही बनेगी। तो बी सी, जो मैं क्या करता हूं कि हमेशा जो हमें ज्ञात करना है वो हमेशा ऊपर रखें और जो दिया है उसे नीचे रखो। तो यहां पे ए बी नीचे रख दिया। This is equal to, this is equal to क्या होता है, ये क्या है बेस। देखो एंगल के साथ वाली साइड, ये, ये 90 डिग्री है, देखो 90 डिग्री के सामने वाली ये तो होगी हाइपोटेन्यूज, और जो साथ वाली साइड है ये क्या होगी, ये होगी हमारी बेस। तो बेस या आधार, तो ये आधार है, आधार बटे लंब, ये हमारा लंब था। तो आधार बटे लंब में हमने क्या बताया, आधार बटे लंब क्या होता है, ये होता है कॉट थीटा, आधार बटे लंब। ये देखो यहां पे ये आता टेन थीटा, कब, जब लंब बटे आधार होता। जब हम लंब बटे आधार लेते हैं तो टेन थीटा होता है। अभी हम ले रहे हैं आधार बटे लंब, तो ये हो जाएगा कॉट थीटा, और बीसी आ जाएगा, ए बी कितना है 20 metre, B cot theta, cot 60, यहां पे 60 डिग्री बता दो। तो कॉट 60 क्या होता है, कॉट 60 होता है वन अपॉन रूट थ्री। तो ये बीसी आ जाएगा हमारे पास 20 बाय रूट थ्री मीटर, ये ए आंसर है हमारा 20 बाय रूट थ्री मीटर। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब हम कर रहे हैं दसवां क्वेश्चन। इस दसवें क्वेश्चन में देखो <coughs> हमें डीई पैरेलल टू बीसी दे रखा है, ये डीई पैरेलल टू बीसी, और ये सब सेंटीमीटर में है, तीन सेंटीमीटर, ये चार सेंटीमीटर और ये तीन सेंटीमीटर, और एई की लंबाई ज्ञात करनी है। जब भी ट्राइंगल दे रखा हो और पैरेलल लाइन दे रखी हो उसके बीच में, तो सिंपल सी बात है, इसमें क्या अप्लाई होना है, बीपीटी, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम, जिसके अकॉर्डिंग हम ये बताते हैं कि whenever a line drawn parallel to one side of a triangle intersecting other two sides at distinct points, then it divides other two sides in the same ratio. ये तो हो गया इंग्लिश मीडियम में। हिंदी मीडियम में क्या है मैंने बता रखा है, बाकी तुम पढ़ना किताब में कि जब भी कोई लाइन त्रिभुज के एक भुजा के समांतर, त्रिभुज के एक भुजा के समांतर खींची गई रेखा अन्य दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। ओके, तो यहाँ पे इसका मतलब यह है कि A D upon D B होना चाहिए बराबर ए ई अपॉन ई सी होना चाहिए। ओके, तो ए डी क्या है? ए डी है हमारे पास तीन सेंटीमीटर और ये डी बी क्या है? चार सेंटीमीटर, छोड़ो इसको बाद में देखेंगे। और ए ई क्या है? ए ई ये रहा और ए ई हमें बता नहीं रखा और ई सी, ए सी है तीन, <coughs> तो ए ई आ जाएगा, ए ई आ जाएगा, मैं इस तीन को इधर मल्टीप्लाई कर दूँगा, तीन तिया नौ हो गया, नौ बट्टे चार, तो ए ई की वैल्यू आ जाएगी चार दूनी आठ डेसिमल <coughs> एक बचा दस, चार दूनी आठ, दो बचा दो जीरो दो, चार पंजे बीस, तो two point two five centimetre, ये बी ऑप्शन हमारा आंसर होगा। ठीक है, ओके नेक्स्ट ग्यारहवां क्वेश्चन है, दस मीटर लंबे ऊर्ध्वाधर खंबे की भूमि पर पड़ने वाली छाया की लंबाई पांच मीटर है। उसी समय <coughs> एक मीनार की भूमि पर पड़ने वाली छाया की लंबाई बारह दशमलव पांच मीटर है। मीनार की ऊंचाई क्या होगी? देखो यहां पे एक ये ट्रायंगल और एक ये ट्रायंगल, ये हमारी फिगर्स हैं जो कि पहले वाले केस में 10 मीटर लंबे खंबे की लंबाई ये रही और इसकी छाया कितनी बन रही है? इसकी छाया बन रही है पांच मीटर। आ, वो देखो देखो यहां पे इसकी छाया बन रही है 10 मीटर और इसकी इस 10 मीटर की छाया बन रही है 5 मीटर और यहां पे <coughs> मीनार की लंबाई इसकी छाया बन रही है 12.5 मीटर उसी समय। तो इसमें सिंपल सी बात है, ये दोनों सिमिलैरिटी वाले क्वेश्चन से होगा, दोनों का सिमिल, दोनों ट्रायंगल सिमिलर होंगे। सिंपल सी बात यह है, क्यों? क्योंकि ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, और जिस समय ये एंगल और ये एंगल ये दोनों सेम होंगे। क्यों? क्योंकि जो ऊर्ध्वाधर जो एंगल बन रहा है, जो छाया का एंगल बन रहा है, जब सन जिस डायरेक्शन में होगा, <coughs> जिस डायरेक्शन में होगा, जिस पॉइंट पर होगा, इस खंबे के लिए भी उस पॉइंट पर और इस मीनार के लिए भी उस पॉइंट पर, जो जो एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है वो दोनों के लिए सेम बनेगा। तो हम ये कह सकते हैं ये दोनों एंगल बराबर होंगे। यहाँ पे हमें देखो सिमिलैरिटी प्रूफ नहीं करनी, हमें पता चल जाएगा कि ये सिमिलर है तो सिमिलर है तो इसका मतलब इनकी जो साइड्स हैं वो सेम प्रोपोर्शन में होना चाहिए। तो ये दस बटे पांच बराबर होना चाहिए एच बटे बारह दशमलव पांच। तो एच को उधर लेकर गए हम, एच को यहीं रहने दिया और ये बारह दशमलव पांच को इधर मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हो गए 125 और नीचे है पांच, ये नीचे पांच है तो पांच से इसको काटेंगे तो ये आएगा, आएगा 25, 25 मीटर आना चाहिए। ये सी इसका आंसर होगा। जो मीनार है उसकी ऊंचाई 25 मीटर होगी। <clears throat> अच्छा, अब ये वाला बढ़िया क्वेश्चन आया है, देखो इसको मैंने क्लास में भी बताया था तुम्हें। इस क्वेश्चन में अनुभविक संबंध का उपयोग कर, करने का अनुभविक संबंध का प्रयोग करने पर एक बंटन जिसका माध्य 7.2 और माध्यक 7.1 है का बहुलक ज्ञात करो। <clears throat> जब तुम्हें माध्य बताए, मीन, मीडियन और मोड, तीनों एक ही क्वेश्चन में तुम्हें बता, बताने हो या इनमें तीनों में से दो दे रखे हो और एक को फाइंड करना हो, तो उसमें हम ये अनुभविक संबंध बताया ना, मैंने क्लास में बताया था एम्पेरिकल फॉर्मूला। एम्पेरिकल फॉर्मूला क्या होता है उसे याद कर लो सभी बच्चे। देखो या, उसको याद करने का तुम कर तो लोगे, तुमने अभी पढ़ा तुम्हें याद हो जाएगा, लेकिन तुम अगले दिन भूल जाओगे। समझे क्यों भूल जाते हैं? क्योंकि हम उसको किसी टेक्निक से रिलेट नहीं करते। जैसे हम पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले ये सीखा था, हमने सीखा था लाल कुत्ता काटने आया जो सा जो हमने आ, हिंदी मीडियम में सीखा था। तो यहीं पे मैं एम्पेरिकल फॉर्मूला बता रहा हूं, ध्यान से देखना। एम्पेरिकल फॉर्मूला बता रहे हैं हम, एम्पेरिकल फॉर्मूला फॉर स्टैटिस्टिक्स। इस केस में क्या है, हम लिखेंगे, इसको याद कर लो, मो मी मी। अब ये मो मी मी क्या है उससे पता चलेगा, इसके बीच में यहां पे इक्वल का साइन देखो, मो मी मी। अब देखो मो का मतलब है मोड, मी का मतलब है मीडियन, मी का, इस मी का मतलब है मीन। इधर तो मोड आ गया, ये तो याद हो जाएगा। इधर पहले बड़े वाली स्पेलिंग आनी है, बाद में छोटे वाली स्पेलिंग आनी है। इस तरह से याद करो। देखो टेक्निक, इधर पहले बड़े वाली स्पेलिंग आएगी, बाद में छोटे वाली स्पेलिंग आएगी। बड़े वाले, बड़े वाली स्पेलिंग के साथ तीन और छोटे वाली स्पेलिंग के साथ दो। तीन आएगा और दो आएगा, तीन आएगा और दो आएगा, तीन आएगा और दो आएगा, याद रखना है। और बीच में लगा देना है माइनस। यह है हमारा एम्पेरिकल फॉर्मूला और इसको याद करने का तरीका ये सबसे बढ़िया है।
<coughs> सॉरी, मैंने भी इसी तरह से याद कर रखा है। ओके, मो मी मी, तीन आगे लगाओ, दो पीछे लगाओ, बड़ी स्पेलिंग आगे, छोटी स्पेलिंग पीछे और बीच में माइनस साइन। अब देखो इसी से हम सॉल्व करेंगे इसको। <clears throat> हमें क्या निकालना है? मोड, बहुलक को कहते हैं मोड। तो ये तीन गुणा में मीडियन की वैल्यू क्या है? मीडियन, मीडियन किसे कहते हैं? माध्यक को। तो ये है seven point one minus two into mean क्या है यहां पे? माध्य, माध्य है सेवन पॉइंट टू। तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा सात एकम सात, तीन एकम तीन, तीन सत्ते इक्कीस पॉइंट तीन, माइनस कर रहे हैं यहां पे <clears throat> दो दुनी चार डेसिमल सात दुनी चौदह, माइनस करो कितना आता है? तेरह में से चार गए नौ <clears throat> दशमलव, यहां पे बीस में से चार गए छह, छह दशमलव नौ, छह दशमलव नौ इसका आंसर है डी। तो ये क्वेश्चन देखो एम्पेरिकल फॉर्मूला जरूर आएगा, एक नंबर का ही है, सिंपल है, लेकिन इसको याद कर लो तो तुम्हारे एक नंबर बहुत है। क्यों? देखो बूंद बूंद से ही घड़ा भरता है। हमें अगर तुम ये सोचे हो कि मेरे को मैथ्स नहीं आ रहा, पास होने के लाले पड़ रहे हैं, तो जो मैं बता रहा हूं टेक्निक्स उनको याद कर लोगे तो पास आराम से हो जाओगे। ठीक है, तो <clears throat> ओके नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं। <clears throat> यह है नोवा। अच्छा ये तो इंग्लिश मीडियम आ गया, कुछ नहीं। ओके ये तेरहवां क्वेश्चन है। <clears throat> त्रिज्या सात सेंटीमीटर, यहां पे सर्कुलर है ये, त्रिज्या सात सेंटीमीटर के केंद्र ओ, केंद्र ओ है और इसकी त्रिज्या क्या है? सात सेंटीमीटर है, का चतुर्थांश ए ओ, ओ ए सी बी, ये चतुर्थांश है इसका। ओके, ओ ए सी बी, जहां ए सी बी, ए सी बी वृत्त की चाप है, ये चाप है वृत्त की, इस चतुर्थांश की परिधि ज्ञात करनी है। देखो परिधि ज्ञात करनी है तो परिधि क्या है यहां पे? ओके परिधि ज्ञात करनी है तो ये 90 डिग्री बना रहा है, तो परिधि क्या होगी? <clears throat> परिधि हो जाएगी इसकी टू पाई आर, ये होती है टू पाई आर. लेकिन ये हमारा चतुर्थांश है तो इसका मतलब 90 डिग्री बन रहा है, चतुर्थांश में ये 90 डिग्री होगा, तो इसकी आर्क की लंबाई क्या हो जाएगी? Theta by 360 degree.
हमने एक <clears throat> देखो फ्रैक्शनल में ये क्वेश्चन आता है, फ्रैक्शन ये, ये टॉपिक है ना, फ्रैक्शनल का टॉपिक है, बाकी इसको डिस्कस हम अभी नहीं कर रहे, हम अभी क्वेश्चंस कर रहे हैं। <clears throat> अगर मेन क्वेश्चन करने हैं, मेन बेसिक समझना है तो वापस जाइए, आप वीडियो देखो, उसमें पता चलेगा आपको, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो यहाँ पे थीटा बटे 360 है, टू पाई आर, तो ये नब्बे बटे तीन सौ साठ डिग्री गुणा में दो गुणा में बाईस बटे सात गुणा में आर, आर की वैल्यू क्या है यहाँ पे सात, सात से सात कैंसिल, ओके, नब्बे चौके चार दो दूनी दो ग्यारह, इसकी लंबाई, ये जो आर्क है इसकी लंबाई आ गई ग्यारह सेंटीमीटर, ओके, ग्यारह सेंटीमीटर तो इसकी लंबाई आई, लेकिन इसकी परिधि ज्ञात करनी है ना, इस पूरे जो चतुर्थांश है इसकी पूरी की परिधि याद करनी है, तो उसमें ये जो त्रिज्या है, ये वाली त्रिज्या A sorry A B sorry A O और बी ओ, ये दोनों भी जुड़ेंगी, तो 11 में 7 सेंटीमीटर ये जोड़ दो और 7 सेंटीमीटर एक और जोड़ दो, ये ए ओ है और ये ओ बी है, इन सबको जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा 11 और 7 कितने हो गए 18, 18 और 7 हो गए 25, तो 25 सेंटीमीटर आनी चाहिए। तो यहां पे कुछ बच्चे ये करते कि, अ, थीटा बटे 360 टू पाई आर लगा दिया, वो केवल चाप की लंबाई आई, वो केवल चाप की लंबाई आएगी, हमें निकालनी है इसकी परिधि, तो चाप की लंबाई और चतुर्थांश, ये जो इसकी त्रिज्या है, दोनों को जोड़ेंगे हम, ठीक है। तो ये क्वेश्चन, इसके बाद हम क्वेश्चन करते हैं फोर्टीन्थ। अब चौदह क्वेश्चन में हमें देखो, <clears throat> इसको रब कर देते हैं, हाँ यहां पे ये काम आएगा। अच्छा अब ये क्वेश्चन आया, <clears throat> देखो ये 14 क्वेश्चन है, ये तुम्हारी एनसीईआरटी में एक एग्जांपल दे रखा है, उसी के बेस पे ये क्वेश्चन है। तो यहां पे इस तरह की फिगर दे रखी होगी, यहां पे दो एंगल बता रखे होंगे, एक तो एंगल ये और एक एंगल ये, ये वाला एंगल या ये वाला एंगल, इनके बीच में रिलेशन पूछेगा। तो हम क्या करेंगे, सिंपल है, पहले आसान मेथड बताऊं कि लेंथी मेथड जो प्रैक्टिकल मेथड है वो बताऊं। देखो पहले आसान मेथड बताता हूं। जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए, यहां पे अगर 50 दे रखा है और यहां का एंगल बताना है, ये ओ ओ ए बी, ये वाला एंगल अगर बताना है तो सिंपल है, इस 50 का आधा कर दो, ये हो जाएगा 25 डिग्री। इसका आंसर ये। <clears throat> कोई ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, केवल ये करना है, इस 50 का आधा ये, ये एंगल बता दो। फॉर एग्जाम्पल अगर वो तुम्हें ये कहे कि ये वाला एंगल तुम्हें दे रखा है 30 डिग्री, ये एंगल जो ओ ए बी ये 30 डिग्री दे रखा है, और तुम्हें ये वाला एंगल पूछे ए पी बी, ये एंगल पूछे, तो सिंपल सी बात है, इस 30 का दोगुना कर दो, ये हो जाएगा 60 डिग्री। कैसे होता है वो बताता हूं मैं। देखो <clears throat> हमें यह पता है कि ये A, A O, A P, B O A, देखो ये पूरा क्या बना, एक क्वाड्रिलेटरल बना। इस क्वाड्रिलेटरल के सभी कोणों का योग 360 डिग्री होगा। अगर ये एंगल 90 डिग्री है और ये एंगल 90 डिग्री है, हमने क्या सीखा है कि <clears throat> tangent is perpendicular to the radius of the circle at the point of contact. तो यहां पे परपेंडिकुलर है, यहां पे परपेंडिकुलर है, ये टेंजेंट है, ये रेडियस है, तो दोनों एक दूसरे को परपेंडिकुलर होंगे, तो ये 90, ये 90 माइनस हो गए 180। तो इन दोनों का योग क्या होगा, इन दोनों का योग होगा 180 होना चाहिए। अगर ये 50 है तो ये कितना होगा, ये हो जाएगा 130 डिग्री। ये अगर 130 डिग्री है और मैं अगर इस एंगल में, इस देखो इस ट्रायंगल में देखूं, कौन सा <clears throat> ओ ए बी में, इस ट्रायंगल में देखूं, मैंने ये वाला एंगल क्या बताया, ये वाला एंगल क्या बताया, ये मैंने बताया 130 डिग्री। और इन तीनों कोणों का योग क्या होगा, इन तीनों का कोण, कोणों का योग होगा 180 डिग्री, त्रिभुज के कोण है। अब ये देखो ये वाली साइड ये रेडियस है और ये भी रेडियस है, तो दोनों बराबर होंगी, रेडियस इक्वल है। तो हमने क्या सीखा है कि side angle opposite to equal sides, angle opposite to equal sides are equal. तो यहां पे ये एंगल और ये एंगल दोनों की वैल्यू बराबर होनी चाहिए। अगर ये 130 यहां से निकल गया 180 में से, और इन दोनों कोणों का योग कितना है 50 डिग्री, दोनों बराबर हैं, तो क्या होगा, क्या होगा, 50 का आधा कर दो, 25 डिग्री इसको दे दो, 25 डिग्री इसको दे दो, बस हो गया आंसर। तो यही मैं कह रहा हूं, ये तो हो गया लेंथी मेथड। जब तुम्हें ये क्वेश्चन अगर 3 नंबर के क्वेश्चन में आए तब इस तरह से करोगे। बाकी अगर तुम्हें बता रखा है, इस तरह की फिगर दे रखी है, अभी तो यहां पे ये वाला एंगल दे रखा है, वो हो सकता है ये वाला एंगल भी पूछ सकता है, ठीक है, ये वाला एंगल दे रखा हो और इस एंगल के बारे में पूछे, इस वाले एंगल के बारे में, ये जो ए पी बी के बारे में पूछे, तो सिंपल है, इस छोटे वाले का दुगना कर दो, अगर बड़े वाला दे रखा है तो बड़े वाले का आधा कर दो, ये आंसर होगा। समझे, समझ आ रही है बात कि बड़े वाले एंगल का, बड़े वाले एंगल का आधा करना है और छोटे वाले एंगल का दुगना करना है, तब आ जाएगा आंसर। तो ये 14 क्वेश्चन हो गया। इसके बाद हम चलते हैं फिफ्टींथ क्वेश्चन के। <clears throat> देखो 7 सेंटीमीटर के एक वृत्त का बिंदु P जो वृत्त के केंद्र में 25 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, से डाली गई स्पर्श रेखा की लंबाई ज्ञात करो। देखो 7 सेंटीमीटर त्रिज्या का ये सर्कल बना लेते हैं एक, ओके। तो यहां पे, यहां से एक वृत्त के केंद्र से दूरी कितनी है, इस पॉइंट की दूरी है 25 सेंटीमीटर, और यहां से इसकी त्रिज्या की, यहां त्रिज्या की लंबाई है 7 सेंटीमीटर। तो इसकी लंबाई ज्ञात करनी है, स्पर्श रेखा की लंबाई ज्ञात करनी है। देखो <clears throat> यहां पे मैं एमसीक्यू के लेवल से बताने जा रहा हूं। अगर तुम्हें यह देखना है कि ये 90 डिग्री है ना, मतलब ये एक पाइथागोरस थ्योरम लगेगी इसमें, तो हम पाइथागोरस से इसको, इस वाली साइड को जो टेंजेंट है इसको पी कह दो, ए ओ, यहां पे पी ए ओ ये क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये 90 डिग्री बन रहा है। हमें पी ए निकालना है, ए पी निकालना है, तो हम सिंपल है कि पाइथागोरस लगा लें, लेकिन उसमें टाइम वेस्ट होगा, टाइम वेस्ट होगा। यहां पे एक मैं पाइथागोरस ट्रिपलेट्स की बात कर रहा हूं कि यहां पे 7 24 25, देखो पाइथागोरस ट्रिपलेट्स क्या है, 3 4 5, 5 12 13, 7 24 25, 8 15 17, 9 40 41, 11 60 61, इसके आगे भी है। तो जो नॉर्मली आते हैं वो यहीं तक ही है। तो जो नॉर्मल आते हैं और ये परफेक्ट जो पाइथागोरस ट्रिपलेट्स हैं उसकी बात कर रहा हूं। तो यहां पे 7 24 25 ये आंसर आएगा, 24, इसकी वैल्यू 24 आएगी। अब ये कैसे पाइथागोरस ट्रिपलेट्स को हम कैसे एक्सप्लेन करें, मैं वो बताने जा रहा हूं। देखो 3 4 5, 5 12 13, 7 24 25, 8 15 17, 9 40 41, 11 60 61। अब ये है क्या? ये है जो हमारी पाइथागोरस जो राइट एंगल ट्रायंगल्स होते हैं उनकी साइड्स की वैल्यू है ये। ये हमारा हाइपोटेनिस, जो सबसे बड़ी साइड हमारी होती है वो हाइपोटेनिस होती है, और ये हमारा अदर टू साइड्स, ये लंब कह सकते हैं, परपेंडिकुलर कह सकते हैं, ये बेस कह सकते हैं। इसको भी बेस कह, किसी को भी बेस मान लो, परपेंडिकुलर मान लो, लेकिन यहां पे ये वाली वैल्यू हमारी इंपॉर्टेंट है। एच, एच क्या है? सबसे लंबी हाइट होती है, सबसे बड़ी, सॉरी, सबसे बड़ी साइड होती है पाइथागोरस जो एच क्या है? एच हमारी सबसे बड़ी साइड होती है किसी भी राइट एंगल ट्राइंगल में। तो यहां पे सबसे बड़ी साइड्स ये पाइथागोरस ट्रिपलेट्स, इसमें सबसे बड़ी साइड ये रही, ये सब हमारी हाइपोटेनिस है। ये सब हमारी जो ट्राइंगल है जो अलग-अलग मेजरमेंट के, उनकी सबकी ये हाइपोटेनस होंगी। तो अगर हाइपोटेनस 5 है, हाइपोटेनस 5 होना चाहिए, हाइपोटेन्यूज हमारा पाँच होना चाहिए। तो हम ये कह सकते हैं कि ये चार, ये तीन। अगर मान लो यहाँ पे ये दस दे रखा हो और ये तुम्हें दे रखा हो आठ, तो ये क्या होगा? देखो यहाँ पे भी इसमें इसमें क्या है, सेम टेबल से ये डिवाइड हो सकते हैं, एचसीएफ से डिवाइड करो तो ये सिंप्लीफाई हो जाएगा। ये तुम्हारा पाँच है, ये तुम्हारा चार है। इस पाँच में मैंने दो से गुणा करी तो दस हुआ, इस आठ में मैंने दो से गुणा करी तो आठ हुआ, इस चार में मैंने दो से गुणा करी तो आठ हुआ। तो मतलब इसमें कौन सा अप्लाई हो रहा है, तीन चार पाँच वाला। तो यहाँ पे तीन से गुणा करेंगे दो को, ये छह होगा। ओके, इस तरह से हम इसको अप्लाई कर सकते हैं पाइथागोरस ट्रिपलेट्स को। किसमें? इसमें। अब इसको अप्लाई करना क्यों है? क्योंकि इसमें हमें टाइम जो हमारा वो आराम से बच जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे फिफ्टींथ हो गया। अब सिक्सटींथ क्वेश्चन हम कर रहे हैं। यदि एक साइकिल का पहिया <clears throat> साइकिल का पहिया 11 किलोमीटर की दूरी तय कर, करने में 5000 चक्कर लगाता है तो पहिए का व्यास ज्ञात करना है। तो पहिए का व्यास ज्ञात करना है, उसके लिए हम क्या करें, देखो यहाँ पे पहिया एक चक्कर में कितना व्यास, कितना, कितनी दूरी तय करेगा, एक चक्कर में कितनी दूरी तय करेगा पहिया, एक चक्कर में ये अपनी ही परिधि जो सरकमफेरेंस है उसको तय करेगा, अपनी ही सरकमफेरेंस को तय करेगा। तो यहाँ पे टू पाई आर, ये क्या है, एक चक्कर में कितनी दूरी तय करी, टू पाई आर. तो पाँच हजार चक्कर में कितनी दूरी तय करेगा, पाँच हजार चक्कर में, पाँच हजार चक्कर में पाँच हजार गुणा में टू पाई आर, ये तय करेगा। अब <clears throat> पाँच हजार में इसने दूरी कितनी तय करी, पाँच हजार में इसने ग्यारह किलोमीटर दूरी तय करी। तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं पाँच हजार गुणा में, इसको मैं टू पाई आर को मैं, क्योंकि व्यास ज्ञात करना ना, हम इसको आर को ज्ञात कर रहे हैं, तो आर को मैं दुगना कर देता हूँ। यहाँ पे पाई, इस टू are को मैंने डी क्या दिया, डायमीटर क्या दिया, तो ये है ग्यारह किलोमीटर। तो <clears throat> तो पाई हमारा क्या आ जाए, तो डी क्या आ जाएगा, डी इज इक्वल टू आ जाएगा ग्यारह बटे पाँच हजार गुणा में पाई नीचे है तो बाईस बटे सात, इसको reciprocal कर देंगे हम, यहाँ पे बाईस नीचे आ जाएगा और सात ऊपर आ जाएगा, तो ग्यारह दूनी बाईस। ओके।